Hello friends, welcome to learn services, this is Ram Soni. आज हम बात करेंगे NDA 2020 के जो रिवाइज्ड एक्सपेक्टेड कट ऑफ है कितना जा सकता है, इसके बारे में चर्चा करेंगे। Well, revise expected cut off discuss करने के पहले एक छोटा सा पॉइंट ये डिस्कस करना चाहूँगा आप लोगों से कि 2019 में जो यूपीएससी ने ऑफिशियल आंसर की ऑफिशियल जो कट ऑफ रिलीज किया है, यदि उसके बारे में थोड़ा गौर करें, जो कि अब तक हमारे पास यही डाटा है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो कट ऑफ था वो था 342। ये 342 यूपीएससी के द्वारा रिलीज की गई ऑफिशियल कट ऑफ है और यहाँ पे हर एक सेक्शन में 25% marks in each paper, each subject में 25% आपको स्कोर करना कंपलसरी था। तो यहाँ पे देखा जाए 342 नंबर गया था। पिछले डेटा के हिसाब से देखा जाए तो यहाँ पर ये वाला है एनडीए 1, क्योंकि आप जानते हैं कि एक साल में एनडीए दो बार एग्जाम कराता है, तो एनडीए 1 का ये कट ऑफ है। एनडीए 2 कट ऑफ अभी ऑफिशियल तरीके से आया नहीं, लेकिन एक्सपेक्टेशन जो है वो 330 340 की रेंज में ही है। वेल, देखिए यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग पॉइंट ये है कि जो रिकमेंडेड कैंडिडेट थे 447 थे और यहाँ पर जो फाइनल सिलेक्शन के लिए जो है 704 नंबर चाहिए थे। पिछले डेटा को यदि आप देखें तो देखने में एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ पता चलती है कि जो एनडीए 1 है उसका कट ऑफ यूजुअली ज़्यादा होता है एनडीए 2 की तुलना में। जैसे कि मैं आपको यदि पिक्चर दिखाऊं NDA 2018 के, तो कट ऑफ 325 नंबर यहाँ पे आपको दिख रहा है। हालांकि ये थोड़ा एक्सेप्शंस हैं, लेकिन यदि आप एनडीए 1 का देखें, और वो भी 25% सेक्शनल कट ऑफ है, यदि एनडीए 1 का देखें तो यहाँ पर 338 कट ऑफ था। तो कह सकते हैं एनडीए 1 और 2 में यहाँ ज़्यादा डिफरेंस है नहीं वैसे, लेकिन कमाल की बात है इसके और पिछले यदि आप जाएँ 2017 का देखें तो एनडीए 2 का जो कट ऑफ है 258 नंबर है, और यदि हम बात करें एनडीए 1 की तो यहाँ पे कट ऑफ 342 है। तो काफ़ी मैसिव डिफरेंस है, तो आप देख सकते हैं। लेकिन कमाल की बात इस बार एनडीए 1 और एनडीए 2 दोनों साथ में हुए हैं, तो इतना तो श्योर है कट ऑफ इतना कम नहीं जाएगा। तो कट ऑफ की जो रेंज होगी 330 से 340 के आसपास रहने की उम्मीद है। This is what general expectation cut off. Well, देखिए यहाँ पे कुछ और भी पॉइंट हैं डेटा जो देते हैं, जैसे 229 कट ऑफ यहाँ पे दिया है 2016 के लिए। ऐसे ही देखा जाए 2016 में फर्स्ट सेकंड के लिए है, फर्स्ट के लिए देखें दो हज़ार अट्ठासी का दो सौ अट्ठासी कट ऑफ है। इसी तरह यदि बात करें 2015 के लिए देखें दो सौ उनहत्तर कट ऑफ है, 269 कट ऑफ है। और यदि उसके पहले की बात करें 1 वाले की बात करें 306। तो आप देख रहे हैं पैटर्न देख रहे हैं आप, फर्स्ट में कट ऑफ यूजुअली ज़्यादा होता है, सेकेंड वाले जो एग्जाम में कट ऑफ यूजुअली कम होता है। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग पैटर्न है देखा जाए तो उस हिसाब से। हालांकि लेकिन इसका बहुत ज़्यादा आपको फ़ायदा मिलेगा नहीं, क्यों? क्योंकि इस बार दोनों ही एग्जाम साथ में हुए हैं तो इतना कट ऑफ में वेरिएशन आपको मिलेगा नहीं। बट उम्मीद जो है हम लगा रहे हैं 330 के आसपास कट ऑफ रहने की उम्मीद है। यदि आप 330 के आसपास कट ऑफ लेके आ पा रहे हैं और सेक्शनल कट ऑफ हर एक पेपर में आपका कट ऑफ 25% आ रहा है, तो आप preparation अपनी तैयार कर स्टार्ट कर लीजिए।
और जिससे कि आप फाइनल सिलेक्शन ले पाएँ। याद रहे जो फाइनल सिलेक्शन के लिए जो मार्किंग होनी चाहिए 704 के आसपास रेंज में रहती है, क्योंकि यदि आप पिछले साल का भी देखें तो आपको 688 या 705 या 624 इसी रेंज में मिलते हैं, तो आपको 700 के आसपास कम से कम नंबर लेके आने पड़ेंगे इंटरव्यू के बाद में, मतलब एसएसबी के बाद में। दिस इज़ क्वाइट इंपॉर्टेंट, इसको आप याद रखें। तो आप अपनी तैयारी करें, जो भी आपके पास डाउट्स हैं नीचे कमेंट ज़रूर करें, जो भी आपके पास ओपिनियन है नीचे कमेंट ज़रूर करें। आइए देखते हैं, साथ में बैठकर डिस्कस करते हैं आपके क्या ओपिनियन है, आपको क्या लगता है कट ऑफ कितना हो सकता है। वैसे हमारे उम्मीद से लग रहा है थ्री थर्टी थ्री फोर्टी के आसपास होने की उम्मीद है, क्योंकि इस बार जो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हैं वो थोड़ी कम थे, क्योंकि कुछ स्टूडेंट्स जो हैं एग्जाम देने नहीं गए थे, तो ये भी एक पैटर्न हमने देखा है। तो कुछ कह नहीं सकते एग्जैक्टली कि नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने ज़्यादा हैं, वो तो फाइनल जो टैली आएगी उसमें पता चलेगा। बट स्टिल कट ऑफ की जो उम्मीद है थ्री थर्टी से थ्री फोर्टी तक रहने की उम्मीद है, लेकिन सेक्शनल कट ऑफ जो है हर एक पेपर के लिए ट्वेंटी फाइव परसेंट रहने की उम्मीद है, ये भी आप याद रखें। That's all for this video. Video पसंद आया तो वीडियो लाइक कर दे, शेयर कर दे दोस्तों के बीच में, और चैनल को यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट है नीचे कमेंट करना मत भूलिए। That's all, thank you so much, bye bye.